मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाब देश व्यापी लोकडाउन को आज नव दिन हो रहे हैं। इस दोरां आप सभी ने जिस प्रकार अनुशासन और सेवा भाव दोनों का परिशे दिया है, वो अभूत पुर्व है। शासन, प्रशासन और जनता जनारदन ने मिलकर इस्थीती को अच्छे ढंग से सम्हालने का भरपूर प्रयास किया है। आपने जिस प्रकार 22 मार्च रविवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद किया। वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया। आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं। जनता करफ्यू हो, गंटी बजाने, थाली बजाने का कारकम हो। इन्होंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया। यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है। अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिकता चरितार्थ होती नजर आ रही है। साथियों, आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं, तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा। कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे। ये प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दिन ऐसे और काटने पड़ेंगे। साथियों, ये लॉक डाउन का समय जरूर है, हम अपने अपने घरों में जरूर है, लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है। 130 करोड देश्वास्यों की सामुईक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है, हर व्यक्ति का संबल है। समय समय पर देश्वास्यों की इस सामुईक शक्ति की व्राड़ता, इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवश्चक है। साथियों, हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनारदन इस्वर का ही रूप होती है। इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो, तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रूपी महाशक्ति का दिराट स्वरूप का साक्षात करते रहना चाहिए। यह साक्षात कार हमें मनोबल देता है, लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है। हमारा मार्ग और अधिक स्पष्ठ करता है। साथियों, कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है। जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है, हमारे गरीब भाई बहें, उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है। इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिस्चित्ता पैदा हुई है, उसे समाप्त करके हमें उजाले और निस्चित्ता की तरफ बढ़ना है। इस अंदकार मैं कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है। और इसलिए इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है। उसे प्रकाश की ताकत का परिचय कराना है। इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है। एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है। पांच एप्रिल रविवार को रात नौ बजे मैं आप सब के नौ मिनिट चाहता हूं। द्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रविवार को रात नौ बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नौ मिनिट के लिए मुम्बत्ती दिया टॉर्च या मोबाइल की फ्लेशलाइट जलाएं। मैं फिर कहूंगा मुम्बत्ती दिया टॉर्च या मोबाइल की फ्लेशलाइट पांच एप्रिल को रात को नौ बजे नौ मिनिट तक जरूर जलाएं। और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे। चारों तरब जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा। तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड़ रहे हैं ये उजागर होगा। उस प्रकाश में, उस रोशनी में, उस उजाले में हम अपने मन में ये संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है। हम अकेले नहीं है, कोई भी अकेला नहीं है, 130 करोर देश्वासी एकी संकल्प के साथ कृत संकल्प है। साथियों, मेरी एक और प्रातना है, इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है। रास्तों में, गलियों में या महलों में नहीं जाना है। अपने घर के दरवाजे, बालकनी से ही इसे कर रहा है। सोशल डिस्टंसिंग, सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्वाण डेखा को कभी भी लांगना नहीं है। सोशल डिस्टंसिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है। कोरोना की चैन तोड़ने का यही रामबान इलाज है। इसलिए पांच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैठकर माभारती का स्मर्ण कीजिए। एक सो तीस करोर देशवाचों के चहरों की कलपना कीजिए। एक सो तीस करोर देशवाचों की सामुईक्ता इस महासक्ति का एसास कीजिए। यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकत देगा। और जीतने का आत्म विश्वास भी। हमारी यहां कहा गया है उत्साहो बलवान आरिया। न अस्ति उत्साह परंबलं। स उत्साहस्य लोकेशू न किंचित अपी दुल्लभं। यानि हमारे उत्साह हमारी स्पिरीड से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है। दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत से हासिर न कर पाएं। आईए साथ आकर साथ मिलकर करोना को हराएं। भारत को विजई बनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे हैं के न्यूस खबरों का सार्थी। के न्यूस की अपील हैश्टेक इस्टे एट होम। लोकडाउन में आप घर से बाहर ना निकले। सरकार के सभी दिशा निर्देशों का पालन करें। किसी तरह की लापरवाही ना भरतें। लोकडाउन ही कोरोना संक्रमण से बचने का एक मात्र विकल्प है। अफवाहों से बचें और दूसरों को भी बचाएं। आप एक जिम्मेदार नागरिक होने का फर्ज निभाएं।